दोस्तों आज के इस वीडियो में हम फ्लिपकार्ट के पे लेटर के बारे में जानेंगे कि फ्लिपकार्ट के पे लेटर का क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, आपको एक्टिव करना चाहिए या ना करना चाहिए। अगर आप भी सोच रहे हैं Flipkart Pay Later को एक्टिव करने का तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, नहीं तो आप इस वीडियो को बिना देखे अगर आप अपना Flipkart Pay Later अकाउंट को ओपन करते हैं तो आप बाद में बहुत ही पछताओगे। तो पहले आप इस वीडियो को पूरा देख ले, उसके बाद ही आप अपने पे लेटर अकाउंट को एक्टिव करें। चलिए वीडियो को चालू करते हैं। तो मैं मंटू कुमार, आप देख रहे हैं Tech hub Mantu. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। दोस्तों Flipkart Pay Later एक ऐसा सर्विस है जिसे आप एक्टिव करने के बाद अगर आपके पास पैसा ना भी रहेगा तो आप Flipkart Pay Later से कोई भी प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। और इसका सबसे मेन फ़ायदा है कि पे लेटर से कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर भी ले सकते हैं। चलिए जानते हैं कि Flipkart Pay Later का क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है। तो सबसे पहले हम Flipkart Pay Later के फ़ायदे के बारे में जानेंगे। तो Flipkart Pay Later का पहला फ़ायदा ये है कि Flipkart Pay Later को अगर आप एक्टिव करना चाहते हैं तो आप उसको ईजिली एक्टिव कर सकते हैं। एक्टिव करने के लिए आप पैन डिटेल मांगेंगे और पैन डिटेल के बाद आपका आधार वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद बैंक अकाउंट डालकर आप इजीली उसको एक्टिव कर सकते हैं। और एक्टिव करने के बाद आप ही चाहे उतना शॉपिंग कर सकते हैं, यानी आपको जो भी लिमिट मिला है उतना लिमिट का आप शॉपिंग कर सकते हैं। और शॉपिंग करने के बाद आप एक तारीख को आपका बिल जनरेट होगा और आप उसे पाँच तारीख के अंदर अंदर भर सकते हैं। Flipkart Pay Later का दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर आप किसी प्रोडक्ट को ऑनलाइन परचेस किए हैं और परचेस करने के बाद आप उसे रिफ़ंड करना चाहते हैं, यानी आप उसे रिटर्न करना चाहते हैं, तो रिटर्न करने के बाद पैसा का रिफ़ंड आने में दो से तीन दिन का टाइम लग जाता है। अगर आप Flipkart Pay Later से पेमेंट किए रहेंगे तो आपका रिफंड पैसा बहुत ही जल्दी आ जाएगा। जैसे कि आपका कुरियर बॉय आकर आपका प्रोडक्ट जैसे ही रिसीव करेगा उसी वक्त आपका रिफंड पैसा वापस आपके पे लेटर अकाउंट में आ जाएगा। तो पे लेटर का दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा ये है। तीसरा सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि अगर आप कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर ख़रीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको डेबिट या क्रेडिट कार्ड का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप Flipkart Pay Later से इजीली कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर ले सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपको कितना लिमिट मिला है, आप उतना ही का प्रोडक्ट ईएमआई पर ले सकते हैं। और Flipkart Pay Later का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि Flipkart Pay Later को एचडीएफसी बैंक के द्वारा इसे दिया जाता है। अगर आप टाइम टू टाइम पेमेंट करेंगे तो आपका सिविल स्कोर भी इंक्रीज होगा। ये रहा Flipkart Pay Later के फायदे। चलिए अब बात करते हैं Flipkart Pay Later के नुकसान के बारे में। तो Flipkart Pay Later का पहला नुकसान ये है कि अगर आप Flipkart Pay Later को ओपन करते हैं तो आपको लिमिट 500 से 1 लाख तक की मिल सकती है। अगर आपको कोई बीस हज़ार या तीस हज़ार का कोई प्रोडक्ट लेना है और अगर आपको लिमिट दस दस हज़ार का मिला तो आप उस प्रोडक्ट को परचेस नहीं कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट का दूसरा नुकसान ये है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर लेते हैं तो आपको बारह परसेंट का ब्याज लगता है साल का। बट अगर आप Flipkart Pay Later से कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर लेंगे तो आपको से चौबीस परसेंट का ब्याज लगेगा साल का।
तेईस तो
क्रेडिट कार्ड से ज़्यादा पे लेटर का आपको ब्याज देना होगा। Flipkart Pay Later का तीसरा नुकसान ये है कि अगर आपके Flipkart Pay Later का बिल जनरेट एक तारीख को हो गया तो आपको पाँच तारीख के अंदर ही आपको अपना बिल पे करना होगा, अन्यथा उसके बाद आपको एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। और Flipkart Pay Later का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि अगर आप Flipkart Pay Later को एक्टिव करते हैं और एक्टिव करने के बाद आपका लिमिट 500 के या हज़ार का भी मिलेगा तो आपके सिविल स्कोर पर लोन शो करेगा। जैसे कि आपको पाँच हज़ार या 500 का लिमिट मिला है तो 500 का लिमिट मिला है तो 500 का लोन शो करेगा, और अगर 5000 का लिमिट मिला है तो आपका सिविल स्कोर पर 500 का लोन शो करेगा। तो ये एक इसका सबसे बड़ा नुकसान है, जिसे कोई बैंक देखेगा तो लगेगा उसे कि ये 5000 का लोन लिया हुआ है। यही है Flipkart Pay Later का नुकसान। क्या आप पहले जानते थे? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।